चलिए भाई, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। क्या हाल चाल है सभी के, आशा करते हैं कि सब शानदार, बढ़िया और जबरदस्त होगा। तो जनवरी 2023 से MD Classes पे मैंने एक नई सीरीज शुरुआत करी थी, जिसका एक मोटिव ये था कि कभी-कभी होता क्या है कि ऐसी कई सारी भर्तियां होती हैं जिसके बारे में बच्चों को पता ही नहीं चलता और वो अलग-अलग जगहों पर वीडियो देख रहे होते, तो शायद सही इंफॉर्मेशन है कि गलत इंफॉर्मेशन है, बहुत सारी चीजें बच्चों के सामने पड़ती हैं। तो हर महीने की शुरुआत के सप्ताह में हमने ये सोचा था कि भाई आपको उस महीने की सबसे शानदार जो भर्तियां हैं, जो कि टेंथ लेवल पे हैं, ट्वेल्थ लेवल पे हैं या आईटीआई हैं, या वो भर्तियां जो वनडे एग्जाम्स की हैं जिसको बच्चा एकदम बढ़िया तरीके से तैयारी करके दे सकता है, उन सभी की वीडियोज को लाया जाए। और ये करते करते आज DECEMBER हो चुका है, यानी इस साल का ये आखिरी दिन है। तो जनवरी से शुरू किया ये सीरीज, पूरे साल कंटिन्यू रहा और ये कंटिन्यू इस वजह से भी रह पाया क्योंकि जब आपके नीचे कमेंट आते हैं और आप कहते हैं कि सर मुझे ये वाली भर्ती नहीं पता थी, मैंने इस भर्ती का फॉर्म भरा, तैयारी करी और लगभग रिजल्ट होने की संभावना है, तो बड़ा अच्छा लगता है। लगता है कहीं ना कहीं बच्चों तक जो मेन मोटिव था इस चीज को पहुंचाने का वो पहुंच रहा है। तो चलिए इस DECEMBER में एक शानदार तरीके से साल का आखिरी साल है, आखिरी महीना ही है, और इस आखिरी महीने में कितनी भर्तियां संभावित हैं, क्या आईटीआई वालों के लिए कोई मौका है कि नहीं है, क्या टेंथ वालों के लिए कोई मौका है कि नहीं है, और क्या ट्वेल्थ वालों के लिए कोई मौका है या नहीं है, वो सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हर भर्ती और हर वीडियो से पहले आपसे एक बात होती है कि आपकी क्वालिफिकेशंस क्या है। आप में से कितना ऐसा बच्चा है जिन्होंने टेंथ को पास कर रखा है, कितना ऐसा बच्चा है जिसने ट्वेल्थ को पास रख रखा है, क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसी भर्ती दिखाऊंगा ना जो आईटीआई वाला बच्चा बड़ी शिकायत करता था कि सर आईटीआई वालों के लिए नहीं है कोई भर्ती, कोई भर्ती तो लेकर आओ। तो आईटीआई की भर्ती इस बार आज आपको देखने को मिल जाएगी। जो आईटीआई कर चुका है वो आईटीआई कमेंट कर देगा और ग्रेजुएशन वाला बच्चा ग्रेजुएशन कमेंट कर देगा, किस फील्ड में उससे अभी खास मतलब नहीं है। चलिए, तो मैक्सिमम बच्चा ट्वेल्थ ग्रेजुएशन यही सब बच्चा हमें देखने को मिल रहा है। और दूसरी बात, आज की वीडियो शुरुआत करने से पहले आपसे एक चीज जरूर कहना चाहूंगा कि अब एक इस साल का आखिरी महीना चल रहा है। आप सोचा होगे कि भाई पहला जब जनवरी आया होगा, फरवरी आएगा, तो अब मार्च अप्रैल इस तरीके से करते करते कब ये साल खत्म हो गया पता नहीं चला। फिर 2024 भी ऐसे ही होगा और ये साल ऐसे चलते चले जाएंगे। अगर आपको लग रहा है ना कि आप अपने टारगेट को लेके अभी तक उतना एक्टिव नहीं हो पाए जितना होना चाहिए था, तो आप अपने आप को एक्टिव करिए, क्योंकि 24 है, 25 है, कब तक हम इस चीज को झेलते रहेंगे। एक टारगेट मान लो, इस भर्तियों में से अगर आप किसी में फिट आ रहे हो ना, तो इसमें पूरी जान लगा दो और ये मान लो कि अगले साल तक मुझे अपने माँ-बाप का सपना पूरा करना है, उनके हर एक ख्वाहिशों को पूरा करना, खुद की तो कर ही लोगे, लेकिन उनकी कर पाना ये एक्चुअली में नौकरी का सबसे बड़ा फायदा होता है। और उनकी ख्वाहिशें तब पूरी होती है आपकी नौकरी लग जाए। उन्हें ऐसा थोड़ी कि सोने का चैन ला के दे दो तो पिताजी खुश होंगे, नहीं, वो बस इसलिए खुश हो जाएंगे ना कि आप अपने पैर पे खड़े हो जाओ। तो आपको अब इन भर्तियों में से अगर किसी में सुटेबल आ रहे हो तो जान लगा देना मेरे भाई, और इसी बार सिलेक्शन ले लेना है, चाहे कुछ भी हो जाए।
चलिए तो शुरुआत करते हैं इस DECEMBER की पांच सबसे शानदार भर्तियों के बारे में जिसको आप पेपर दे सकते हैं, जिसकी तैयारी आप कर सकते हैं और जो MD classes पे कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में तैयारी कराई जा रही है। तो भाई सबसे पहले आता है उन सभी बच्चों के लिए जिसने टेंथ को पास कर रखा होगा। अब टेंथ को आप में से लगभग सभी बच्चे ने पास किया, लेकिन इसमें भी एक कह सकते हैं कि आपके पास क्राइटेरिया थोड़ी अलग है। सबसे पहले तो 24 नवंबर को एक भर्ती आई है जिसका नाम है एसएससी जीडी 2024। 31 DECEMBER तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। अगर आपने टेंथ पास किया है ना और आप देश सेवा करना चाहते हैं तो 26,146 पद आए हैं, इससे बेहतर मौका नहीं हो सकता। और एसएससी जीडी के लिए बच्चे जान लगा देते हैं, एकदम पागल है बच्चा एसएससी जीडी के लिए। और 26,000 में से आपकी एक ना एक पोस्ट जरूर होनी है, कैसे होनी है आपकी मेहनत पर डिपेंड करेगा। इसके लिए एज 18 से 23 चाहिए, लेकिन अगर आप ओबीसी हैं या एससी एसटी कैटेगरी में हैं तो आपको 5 साल और 8 साल का रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। 20 फरवरी से एसएससी जीडी की परीक्षा शुरू होगी और 12 मार्च तक परीक्षा चलेगी, अलग-अलग शिफ्टों में परीक्षा होगी। बहुत शानदार नौकरी है और कांस्टेबल के पोस्ट पे आप जाएंगे, लेकिन इसके बाद जब एक नौकरी का तगमा आपके पास आ जाएगा आप आगे एसआई की या बाकी सभी तैयारियां भी कर सकते हैं। फॉर्म की फीस भी बहुत परेशान करेगी नहीं एसएससी की, 100 रुपया फॉर्म का फीस है। लेकिन अगर आप फीमेल कैटेगरी में हैं या एससी एसटी में है तो आपको वो भी नहीं देना, यानी आप फ्री में फॉर्म भर के बेहतर तरीके से नौकरी ले सकते हैं। एसएससी जीडी में जो बच्चा जाना चाहता है और उसे सब्जेक्ट का कंफ्यूजन है कि क्या पढ़ना पड़ेगा, किस चीज के लिए मैं तैयारी कर रहा हूँ, क्या क्या पढ़ूंगा, तो आपके लिए वही सारे सब्जेक्ट है जो बाकी सभी परीक्षाओं में होते हैं, जैसे रीजनिंग, जीके, जीएस, मैथ्स और हिंदी और इंग्लिश में से एक चीज आपको चूज करना होता है। 20-20 क्वेश्चन का सेगमेंट आता है, 80 क्वेश्चन होते हैं, 160 नंबर की परीक्षा होती है, एक पेपर एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है और एक घंटे आपको मिलेगा। नेगेटिव मार्किंग इस बार एसएससी ने 1/8 की कर रखी है, इसका मतलब 8 क्वेश्चन जब आपके गलत होंगे तब एक जाके सही होगा। सबसे शानदार मौका है। अब इसमें जो एक अलग से बच्चों के लिए ड्रॉबैक आ जाता है कि भाई टेंथ पास तो हर बच्चा है, लेकिन अगर आपकी हाइट 117 सेंटीमीटर है मेल कैटेगरी में तभी इस फॉर्म को भर पाएंगे, और अगर फीमेल वाले एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है तभी भर सकती हैं, अदरवाइज नहीं भर सकती, क्योंकि फिजिकल का क्राइटेरिया ही वही है। अब एक बार मुझे कमेंट करके यस या नो में बता दीजिए कि आप में से कितना ऐसा बच्चा है जो एसएससी जीडी के इस फॉर्म को भर रहा है। अगर भर रहा है तो यस कमेंट आने चाहिए और नहीं भर रहे हैं तो नो कमेंट आने चाहिए। चलिए मैक्सिमम बच्चा है। अब इस फॉर्म को भरने के लिए 20 फरवरी से परीक्षा है, तो 2 महीने के अंदर अंदर आपको तैयारी करनी है, जन DECEMBER और जनवरी, क्योंकि फरवरी में तो परीक्षा है। तो अगर आप चाहते हैं MD classes से तैयारी करना तो प्रहार 2.0 बैच ऑलरेडी बहुत सारा बच्चा इसमें से जुड़ा हुआ है, सिर्फ 499 का है, जिसमें आपकी सभी क्लासेस शुरुआत हो चुकी हैं। नीचे चल रहे नंबर्स पे सुबह 10 से लेकर शाम को 6 में इस बैच से जुड़ सकते हैं, जिसमें इंडिया की सबसे शानदार फैकल्टीज में से एक आपको पढ़ा रहे होते हैं। ये पहली भर्ती थी जो कि टेंथ वालों के लिए थी। आइए दूसरी भर्ती के ऊपर आते हैं।
दूसरी भर्ती उन बच्चों के लिए है जो रेलवे के लिए परेशान है कि रेलवे की भर्ती क्यों नहीं आ रही और रेलवे की भर्ती की तरीके से ही वो पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब ना इंग्लिश पढ़ रहे हैं ना हिंदी पढ़ रहे हैं। उन बच्चों के लिए बिहार इंटर लेवल की भर्ती है। लेकिन ये इस वाले वीडियो में क्यों शामिल है, क्योंकि अभी भी इस वीडियो के बनाने तक, आज 7 DECEMBER है, मैं ये वीडियो बना रहा हूं, 9 DECEMBER तक फॉर्म भरे जाएंगे, यानी आपके पास अभी भी आखिरी मौका है अगर आपने इस बार अभी फॉर्म नहीं भरा है। कुल मिला के 12,199 पोस्ट है, 540 रुपए फॉर्म की फीस है। एज आपको कभी परेशान करेगी नहीं। फॉर्म आपका पेपर होने के फरवरी और मार्च चांसेस, यानी अगर आप फॉर्म को भरते हैं फिर भी 2 महीने 3 महीने पर्याप्त समय है तैयारी करने का, अच्छे से कर सकते हैं। और कौन बच्चा फॉर्म को भर सकता है, कुछ अलग से क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, सिर्फ टाइपिंग चाहिए, कंप्यूटर के कुछ सर्टिफिकेट चाहिए जो कि आपको मिल जाएगा, और 12th पास वाला हर बच्चा इस फॉर्म को भर सकता। कुछ कुछ ऐसे पोस्ट है जिसमें कुछ भी नहीं चाहिए होगा। तो अब देरी किस बात की, इसको शामिल करने का सबसे बड़ा कारण आप समझ गए होंगे। प्री में क्या आएगा, जीएस 50 क्वेश्चन, रीजनिंग 50 क्वेश्चन और मैथ और जी साइंस मिला के 50 क्वेश्चन, 150 क्वेश्चन, 600 नंबर की परीक्षा होगी। मेंस वैसा ही होगा, खाली मेंस में हिंदी ऐड हो जाता है और कुछ नहीं होता है। और इसकी तैयारी अगर MD classes से चाहते हैं तो Kautilya batch one of the best batch, इसके बारे में तो कुछ कहना ही नहीं है, इससे आप जुड़ सकते हैं, नीचे नंबर चल रहे हैं उसके थ्रू। तो हमने सबसे पहली भर्ती देखी एसएससी जीडी के 10th वालों के पास। अब देखा वो बच्चा जो रेलवे की तैयारी करना चाह रहा था, वैकेंसी नहीं आ रही है, वो क्या करे, तो वो बिहार का इस फॉर्म को भर दे। आइए चलिए तीसरी भर्ती को देखते हैं। एक बार मुझे जरा कमेंट करके बताइए इसमें से बिहार इंटर लेवल वाले बच्चे कितने हैं जिन्होंने फॉर्म को भर दिया, क्योंकि आखिरी तारीख है 9 और एकदम तैयारी में जुटे हैं। जरा कमेंट बॉक्स में सबके यस कमेंट आने चाहिए बिहार इंटर लेवल वाले। चलिए ठीक है, काफी बच्चे। अब आते हैं डीएसएसबी वेरियस पोस्ट पे। अब आपकी शिकायत रहे, नहीं सर मुझे वो फॉर्म नहीं भरना, मेरे पास टाइपिंग सर्टिफिकेट नहीं है, मेरे पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है। हमने कहा रुको भाई जरा थामो, आपके पास कुल मिला के 863 वैकेंसीज निकली हैं डीएसएसबी यानी दिल्ली सबऑर्डिनेट कमीशन आपके पास है। इसमें अलग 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 भर्तियां हैं और इसमें कुल मिला के 863 वैकेंसीज हैं। किसी में सिर्फ 10th मांगा गया है, किसी में सिर्फ 12th मांगा गया है, किसी में आईटीआई भी मांगा गया और किसी में सिर्फ ग्रेजुएशन मांगा गया है। इसके लिए आपको सिर्फ 100 रुपए का फीस देना है। एज का कोई बहुत बड़ा झंझट है नहीं। 21 नवंबर से फॉर्म शुरू है और अभी 20 DECEMBER तक भरे जाएंगे। सरकारी रिजल्ट या बाकी वेबसाइटों पर जहां से भी आप फॉर्म भरते हैं, इस फॉर्म की डिटेल एनालिसिस वहां से देख लीजिए। डीएसएसबी वेरियस पोस्ट, क्योंकि मैंने ये यूट्यूब पर बनाए नहीं है, और अगर आपकी डिमांड होगी तो मुझे नीचे कमेंट में बता दीजिएगा, मैं एकदम डिटेल बना दूंगा कि आपको क्या भरना चाहिए इसमें, क्या नहीं भरना चाहिए और किसका क्या प्रोसेस होता है, वो सब कुछ बता दूंगा।
इसमें आठ में से सबसे ज्यादा जो VACANCY है वो दो सौ इकसठ है, जो कि वार्डर का आपके पास आया हुआ है, जेल वार्डर जिसको बोलते हैं, जिसमें सिर्फ ट्वेल्थ आपको चाहिए। और twelfth for PET details read the notification, मतलब बाकी आपको जो प्री का डिटेल्स जो पढ़ना, एग्जामिनेशन जो होगा उसके लिए आपको नोटिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा। और अट्ठारह सत्ताईस एज चाहिए, तो ये एक अच्छा मौका हो सकता है जिनके पास ट्वेल्थ है, एज अट्ठारह से सत्ताईस है और जेल वार्डर वो नौकरी ले सकते हैं डीएसएसबी में। तो अब ये उनके लिए भी है। अब आप जैसे इसी में देखो तो यहां पर टेन प्लस टू चाहिए और डिप्लोमा चाहिए, यहां पर देखो तो ग्रेजुएशन चाहिए, बीएड चाहिए, इस तरीके से बहुत सारी VACANCIES है इसमें। इसीलिए इसको क्या कहा गया है, इसको डीएसएसबी वेरियस पोस्ट कहा गया। मतलब बहुत सारी इसमें अलग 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 डिपार्टमेंट में नौकरियां हैं और अलग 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 आपके उसके लिए क्वालिफिकेशंस है। तो आप किसमें आ रहे हैं या नहीं आ रहे, ये इसकी डिटेल नोटिफिकेशन जाके जरूर देखिएगा। तो जो बच्चा एसएससी जीडी में नहीं जा पा रहा है बिकॉज ऑफ हाइट, जो बच्चा बिहार इंटर लेवल का फॉर्म नहीं भर पा रहा है बिकॉज ऑफ सर्टिफिकेट, वो बच्चे डीएसएसबी का इस महीने फॉर्म भर लीजिए, इस पे जान लगा दीजिए, बहुत बढ़िया नौकरी मिलेगी। इसके बाद अगला जो आएगा वो तो देखा ही जाएगा। चलिए अब अगली भर्ती पे नजर घुमाते हैं, देखते हैं हमारे पास अगली भर्ती कौन सी है। अब अगली भर्ती आती है आईबीएसीआईओ की, ग्रेजुएशन की भर्ती है ये। आईबीएसीआईओ हर साल आने वाली भर्ती नहीं है, लेकिन इसका ये कहा जाता है ना कि दो से तीन साल में एक बार ये अपना चेहरा दिखा देता है। ये खुफिया विभाग है। आईबी मतलब होता है इंटेलिजेंस ब्यूरो, भारत सरकार की इंटेलिजेंस, सरकारी नौकरी ना समझना प्राइवेट है, भारत सरकार की इंटेलिजेंस ब्यूरो में आपकी नौकरी लगेगी। ग्रेड टू पे आप जा रहे होंगे, जबरदस्त नौकरी है ये, और इसके लिए बच्चा पूरा परेशान होता है। बस इसमें एक ड्रॉबैक ये है कि कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि इसको एसएससी वाला बच्चा क्रैक कर सकता है, नहीं, इसको हर बच्चा क्रैक कर सकता है। और इस बार तो बहुत बढ़िया VACANCIES है, नौ सौ पंचानवे यानी लगभग एक हजार भर्तियां हैं इसमें। कौन बच्चा भर सकता है, कोई स्पेशल क्राइटेरिया नहीं चाहिए, सिर्फ ग्रेजुएशन वाला हर बच्चा फॉर्म को भर सकता है। एज भी अट्ठारह सत्ताईस, बहुत अच्छी खासी एज है। पच्चीस नवंबर से फॉर्म शुरू है और आठ दिन बाद फॉर्म खत्म हो जाएंगे, यानी पंद्रह DECEMBER को खत्म हो जाएंगे। अब आप सोच लो एक महीने से कम आपको फॉर्म भरने के लिए दिया गया, इसका मतलब आईबी किस हिसाब से अपनी कठोरता पालन करता होगा, किस हिसाब से वो कितनी जल्दी पेपर करा देगा, समय मिलेगा नहीं। इस पे बहुत से बच्चों की क्वेरी आई है कि सर डिटेल वीडियो बनाइए, या बहुत सारे बच्चों की क्वेरी आई कि सर इस पे कोई कोर्स लेकर आइए। अगर इस वीडियो के नीचे आप कमेंट करेंगे तो मैं डिटेल वीडियो कोई कोर्स हो सकता होगा तो डिजाइन कर दूंगा, लेकिन इस पे मुझे सोचना होगा, सारी चीजें देखनी होगी, टीम इसके लिए लाना पड़ेगा, क्योंकि नई और शानदार VACANCIES है, वो सब कुछ मैं कर दूंगा। अगर आपकी चाहत है तो मुझे बता दीजिएगा। अब ये फॉर्म भरने वाले कितने बच्चे हैं जो आईबी की तरफ रुख कर सकते हैं, सर आईबी मुझे बनना है, यानी भारत के खुफिया विभाग में जाना है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूं क्या पूछा जाता है।
इसमें तीन स्टेज में आपको परीक्षा क्वालिफाई करनी होगी, कुछ नहीं चाहिए इसमें अलग से, हाइट वगैरह कोई मतलब नहीं। सबसे पहला स्टेज आपको प्री है, फिर मेंस है और फिर आपका इंटरव्यू होता है। प्री में करंट अफेयर्स 20 क्वेश्चन, जीके 20 क्वेश्चन, मैथ 20 क्वेश्चन, रीजनिंग 20 क्वेश्चन और इंग्लिश 20 क्वेश्चन। क्या अलग से आ रहा? सिर्फ करंट अफेयर्स को अलग कर दिया जीके से। कुल मिला के 20 20 20 20 20 20, पांच सेक्शन होते हैं, 100 क्वेश्चन 100 नंबर का होता है, एक घंटे का समय मिलेगा। अब आपने प्री क्वालिफाई कर लिया, क्या कुछ अलग है? नहीं, सिर्फ इंग्लिश पढ़ना पड़ेगा। इसके लिए अभी मैं आपको एक जुगाड़ बताता हूं, सबसे शानदार जबरदस्त, उसके अलावा कुछ नहीं करना। मेंस में आपका डिस्क्रिप्टिव होता है पेपर और उसके बाद इंटरव्यू होता है। ये इंटरव्यू खतरनाक नहीं है, खतरनाक डिस्क्रिप्टिव में बच्चा फंस जाता है। इस तरीके से आपका ये पूरा पेपर होता है। अब क्योंकि जीके जीएस करंट अफेयर सब एमडी पे चल रहा है, बच्चों की डिमांड क्या है इंग्लिश के लिए, तो देखो भाई इंग्लिश का जुगाड़ हमने कर दिया। इंग्लिश का ये जुगाड़ है कि रोज सुबह 8 बजे सिर्फ बच्चों की स्पेशल डिमांड पे सीना मैम लेकर आ रही हैं एसएससी, आईबी, एसीआईओ, ईएसआईसी सभी परीक्षाओं के लिए इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट, जो कि यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री चला जाएगा। और मैम ने कहा कि सर अगर मैंने 20 से 25 प्रैक्टिस सेट करा दिए ना तो आईबी वाला बच्चा को कहीं और देखने की आवश्यकता ही नहीं है। वो अगर किसी पेड कोर्सेज से थ्योरी पढ़ लेगा तो सोने पे सुहागा हो जाएगा, और अगर नहीं पढ़ रहा है प्रैक्टिस कर ले, मैं हर एक क्वेश्चन उसको अच्छे से समझा दूंगी, उसको उससे बेहतर कुछ करना नहीं है। और मुझे शायद आपको ये बताने की आवश्यकता नहीं है कि सीना मैम इंग्लिश कैसा पढ़ाती हैं। आप खुद आओगे जब 11 DECEMBER को सुबह 8 बजे, आप खुद देखोगे कि सर इंग्लिश की इनसे बेहतर, इनसे नॉलेजेबल और इनसे बेहतरीन जीनियस फैकल्टी नहीं मिलेगी, इस बात की मैं आपको गारंटी दे देता हूं, क्योंकि लोग इंग्लिश पढ़ के तब पढ़ाते हैं। और मैम लखनऊ की ऑलरेडी सबसे बड़ी टीचर थी। मैम के चाहे पिताजी की बात करेंगे चाहे ब्रदर की बात करेंगे, हर कोई इंग्लिश के लिए शानदार तरीके से पढ़ा रहा है और बहुत बड़ा नाम है। तो सीना मैम सुबह 8 बजे 11 DECEMBER से आपकी क्लासेस ले रही होंगी। प्रैक्टिस सेट होगा जो कि यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री होगा। ये अभी आपके लिए फिलहाल गिफ्ट है। एक बार सभी बच्चों के चेहरे पे खुशी आ जाना चाहिए अगर आपकी समस्या इंग्लिश में आ रही होगी तो, ठीक है। तो ये आईबी वाले बच्चों के लिए बेहतरीन गिफ्ट था। चलिए अब आते हैं अगला जो आखिरी भी है, ये भर्ती आएगी 20 DECEMBER को, इसलिए इस पर डिटेल में नहीं बता रहा। यूपीएससी सीडीएस 2 यानी सीडीएस आपको पता है साल भर में 2 बार मिलता है, तो ये 20 DECEMBER से आएगा। जो बच्चा ग्रेजुएशन या अपीयरिंग है उसके लिए बेहतरीन मौका है सेना में बड़े पदों पर जाने के लिए। ये आज की आपके पास भर्तियां नहीं थी DECEMBER 2023 की। अब जब मैं अगली भर्ती लेकर आऊंगा तो वो कहूंगा जनवरी 2024 की शानदार भर्तियां, और हो सकता है कि जनवरी 2024 में MD classes पे कुछ नए अपडेट आपको देखने को मिले या MD classes पे कुछ नई चीजें आपको देखने को मिले, लेकिन आपका प्रण होना चाहिए कि इस साल मुझे किसी ना किसी हालत में किसी एक परीक्षा को टारगेट करके जान लगा देना है, क्योंकि जो भी परीक्षाएं हो रही हैं वो सब कंप्लीट होने वाली परीक्षाएं हैं, जो होंगी ही होंगी, आपको भी वही करना है, ठीक है। चलिए, thank you so much to all of you, बहुत बहुत शुक्रिया, love you all, bye bye, good night, take care, thank you so much guys.